Welcome to unsolved mysteries. तो दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम और आप मिलकर बात करने जा रहे हैं 1989 में आई the bride of re-animator या फिर आप कह सकते हैं re-animator 2 के बारे में बात करेंगे। वेल, अगर आपने अभी तक इस मूवी की सीरीज का फर्स्ट पार्ट नहीं देखा है तो आप सभी को ऊपर फ्लैश हो रहे हैं आई बटन में उस मूवी का लिंक मिल जाएगा, जिसको आप सभी पहले जाकर इस वीडियो को देखने से पहले उसको जरूर चेकआउट कर लीजिएगा, वरना आपको यहाँ पर कुछ ज्यादा समझ नहीं आएगा, क्योंकि आफ्टर ऑल ये मूवी इसके फर्स्ट पार्ट से ही कनेक्टेड है। और अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो वीडियो के एंड तक जरूर कर लीजिएगा। तो अब ज्यादा टाइम वेस्ट ना करते हुए चलते हैं सीधा वीडियो के तरफ। तो दोस्तों, पिछली मूवी के एंडिंग में हम सभी ने देखा था कि मेगन एक आदमी के द्वारा गला घुटने की वजह से मारी गई थी। तो डैन मेगन को मरते देख इसको फिर से जिंदा करने के लिए डॉक्टर वेस्ट के उसी वैक्सीन को इसके अंदर डालने की कोशिश करता है, जिससे कि डैन ये इसको फिर से जिंदा कर सके। बट अब जैसा कि हम सभी ने इसके पिछले पार्ट में बहुत ही अच्छी तरीके से देखा ही था कि लोग डॉक्टर वेस्ट की इस वैक्सीन से एक हद तक जिंदा तो हो जाते हैं, बट वो किस तरीके से होते हैं तो उसके बारे में आप सभी को पता ही है। तो अब उसी बात को देखते हुए डॉक्टर डैन का मेगन को इस तरीके से जिंदा करना फिलहाल के लिए तो इम्पॉसिबल था। बट अब कहीं ना कहीं दोस्तों doctor West and doctor Dan ये दोनों मेगन को अब एक नए तरीके से जिंदा करने का अपना मन बना चुके थे, फिर चाहे भले कुछ भी हो जाए। एंड सीरियसली दिस टाइम ये बहुत ही ज्यादा डिस्टर्बिंग एंड क्रीपी होने वाला था। आइए मिलकर जानने की कोशिश करते हैं कैसे। तो दोस्तों, पार्ट टू की शुरुआत पिछली मूवी के क्रीपी इवेंट्स के ठीक आठ महीने बाद मैसाचुसेट्स के मिसेटोनिक नाम के एक हॉस्पिटल से शुरू होती है, जिसमें डॉक्टर हर्बर्ट, जो कि ये इसी हॉस्पिटल में काम करते थे, ये हमेशा अपनी काम की शिफ्ट को खत्म करने से पहले रोज इसी हॉस्पिटल के एक मुर्दा घर के अंदर आकर इसके अंदर पड़े कुछ डेड बॉडीज के कुछ असेंबल पार्ट्स को लेकर, अगर सिंपल भाषा में समझे तो इन डेड बॉडीज के कटे हुए हाथ पैरों को, जो कि किसी बहुत ही भयानक एक्सीडेंट के दौरान कट फट के मरी हो, हर दिन उनको चोरी चुपके लेकर अपनी घर की उसी लेबोरेटरी के अंदर लेकर आते थे, जिसको हम सभी ने पार्ट वन के अंदर बहुत ही अच्छी तरीके से देखा था। बट अब दोस्तों खास बात ये थी, डॉक्टर वेस्ट ये सिर्फ और सिर्फ इस मुर्दा घर के अंदर से मरी हुई लड़कियों के ही बॉडी पार्ट से अपने साथ लेकर जाया करते थे। अब दोस्तों इसका पीछे का रीजन क्या था तो वो भी मैं आपका यहाँ पर क्लियर कर देता हूँ। वेल, जैसा कि हम सभी जानते ही हैं कि अगर कोई भी इंसान मरता है तो उसके मरने के तुरंत बाद ही, यानी कि कुछ घंटों के अंदर ही उस इंसान की बॉडी अपने आप ही फूल कर धीरे धीरे सड़ना शुरू हो जाती है। तो चाहे आप उसको भले ही डीप फ्रिज के अंदर ही क्यों ना रख दें, फिर भी वो तीन चार महीने के अंदर ही डिके लगकर आखिर में सड़ी ही जाती है। बट इंसान के दिमाग और दिल के साथ ये बात बिल्कुल भी लागू नहीं होती, क्योंकि उसके अंदर कुछ ऐसे केमिकल्स होते हैं जो उसको जल्दी से सड़ने नहीं देते। फिर चाहे हम एग्जाम्पल के तौर पर आइंस्टाइन के दिमाग की बात ही क्यों ना कर ले, जो कि उसके मरने के कई सालों बाद भी प्रिजर्व करके रखा गया था। देन हम तो यहाँ पर बस कुछ महीनों की बातें ही कर रहे हैं और बस इसी केस को देखते हुए डीन और वेस्ट ने पहले ही मेगन के मरने के बाद ही उसके अंदर से उसका दिल निकाल लिया होता है। अब प्लीज आप मुझसे ऐसा मत पूछना कि इन्होंने मेगन का दिल कब और क्यों निकाला। सो बाय द वे अब इसी दिन रात को सीन अब सीधा डैन और वेस्ट के घर पर फोकस करता है, जिसमें डॉक्टर वेस्ट ये हॉस्पिटल से आने के बाद आज शाम को मुर्दा घर से चुराए उन सभी बॉडी पार्ट्स को इकट्ठा कर और मेगन के दिल को ले डीन के साथ मिलकर मेगन को अब एक नए तरीके से जिंदा करने के लिए उससे पहले कुछ एनिमल्स के ऊपर एक्सपेरिमेंट कर बस डीन को इस बारे में बताने की कोशिश ही करते हैं। तभी ही इसी बीच इनके घर में डिटेक्टिव चापमैन ये आजकल हॉस्पिटल से डेड बॉडीज के पार्ट्स के लगातार मिसिंग होने के बारे में बात करने के लिए इनके पास आते हैं, क्योंकि इनका पूरा शक डैन और वेस्ट के ऊपर ही जा रहा था। बट अब पक्के सबूत न होने के कारण डिटेक्टिव चापमैन को बस इनको एक वार्निंग देकर ही जाना पड़ता है। तो अब चापमैन के जाते ही डैन और वेस्ट को अब कहीं ना कहीं पता चल चुका था कि अगर ये इसी तरीके से रोज एक एक कर ह्यूमन बॉडी पार्ट्स को ऐसे चुरा कर लेकर आया करेंगे तो इनका किसी ना किसी दिन पकड़े जाना ऑफ कोर्स लाजमी था। तो बस अब होना क्या था, डैन और वेस्ट ये इस बात से डरते हुए कि चापमैन कभी भी इनको पकड़ ना ले, ये तुरंत अभी की अभी हॉस्पिटल जाकर बॉडी पार्ट्स को चुराने के बजाय सीधा एक मरी हुई लड़की को उठाकर लेकर आ जाते हैं। बट अब दोस्तों यहाँ पर प्रॉब्लम ये आती है कि इस मुर्दा घर के अंदर जो आखिरी डेड बॉडी मौजूद थी ये पूरी की पूरी डैमेज हो रखी थी, यानी कि इसके मोस्टली बॉडी पार्ट्स हाथ पैर और मिडल के कुछ एरिए बहुत ही भयानक तौर से कटे हुए थे। बट अब कोई अदर ऑप्शन ना होने के कारण वेस्ट ये इस बात को इग्नोर कर सीधे इस लड़की को उठाकर अपनी लैब के अंदर लेकर आ जाते हैं। और अब ये मूवी ठीक इधर से ही बहुत ही ज्यादा घोर होने वाली है। तो आप सभी अब इस मूवी के आने वाले हर एक सीन को अच्छे से समझने की कोशिश करना। तो समहाउ अब इस डेड बॉडी को अपनी लैब में लाते ही वेस्ट एंड डैन ये दोनों मिलकर हॉस्पिटल से चुराए अब तक उन सभी बॉडी पार्ट्स को ले इकट्ठा कर जैसे तैसे आखिरकार इस लड़की की अच्छी सी सर्जरी कर फाइनली इसके अंदर जोड़ देते हैं। और अब इधर एक बहुत ही क्रीपी सीन आने वाला है। वेल डैन ये वेस्ट से जानने के लिए कि आखिर में इसने किन किन मरे हुए लोगों के बॉडी पार्ट्स को इस लड़की के अंदर सर्जरी कर इम्प्लांट किया है, इस वियर्ड मैटर के बारे में इनसे पूछने की कोशिश करता है। तो डॉक्टर वेस्ट के डीन को रिप्लाई देते हुए कहते हैं कि इन्होंने इस लड़की के पैर उस मरी हुई लड़की से जोड़े हैं जो कि एक बैले डांसर हुआ करती थी।
और इन सम रीजन वो अपने सपने पूरे ना कर सकी, इसलिए उसने अपने इन्हीं पैरों को काट खुद को ही मार डाला था। और मैंने इसका पेट एक ऐसी लड़की से जोड़ा है जो कि कभी भी माँ नहीं बन सकती थी और बस इसी सदमे में आकर इसके पति ने ही इसके टुकड़े कर कर मार डाला था। और इतना ही नहीं, रही बात इसके हाथों की, तो मैंने इसके हाथ एक ऐसे आदमी से जोड़े हैं जिसने बस कुछ चंद पैसों के लिए अपनी ही फैमिली को बहुत ही बेरहमी से काट कर मार डाला था। और अब सबसे जरूरी हिस्सा यानी कि इसका दिल मैंने एक ऐसी लड़की से जोड़ा है जिसके बारे में आप सभी को पता ही है। तो आप इन क्रीपी बातों को जानते ही डैन ये वेस्ट को मेगन को इस तरीके से जिंदा करने के लिए साफ मना कर देता है, क्योंकि डैन ऐसा बिल्कुल भी नहीं चाहता था कि ये मेगन को इस वे में फिर से जिंदा देखे। बट अब हमेशा के तरह ही वेस्ट के डैन को कन्विंस एंड मैनिपुलेट कर आखिर में जैसे तैसे इसको इस काम को पूरा करने के लिए मनवा ही लेता है। तो अब वेस्ट ये फाइनली अपनी उसी वैक्सीन को ले सीधा इसी लड़की के अंदर इंसर्ट कर देता है। तो अब वैक्सीन के डालने के घंटे भर तक इन दोनों को इस लड़की के अंदर से कोई भी रिस्पॉन्स या फिर मूवमेंट देखने को नहीं मिलते। तो अब इस बात को नोट कर वेस्ट ये बस इस लड़की को चेक करने के लिए ही जा रहा होता है। तो इसी ही दौरान इनको अपने घर के बाहर से किसी के चिल्लाने की आवाज सुनाई देती है। तो इस आवाज को सुनते ही वेस्ट ये सीधे अपने घर के बाहर जाकर इस इंसिडेंट को फिगर आउट ही करता है। तो इसको अपने ठीक सामने एक बड़ा सा बॉक्स दिखाई देने को मिलता है। तो इस बॉक्स को जैसे ही वेस्ट खोलता ही है तो इसके अंदर से और कोई नहीं बल्कि प्रोफेसर ब्रेड का सर वेस्ट को दिखाई देने को मिलता है, जो कि अभी भी जिंदे थे। और इतना ही नहीं, इसको अपने घर के जस्ट सामने वो ही मरे हुए लोग दिखाई देने को मिलते हैं जिसको हम सभी ने पिछली मूवी के एंडिंग में भी देखा था। अब ये सभी मरे हुए लोग डॉक्टर ब्रेड के साथ यहाँ तक कैसे पहुँचे, तो इसका रीजन मैं आप सभी को इस मूवी के एंड में ही दे पाऊंगा। तो अब इस मूवी के एंडिंग में डॉक्टर वेस्ट ये उन सभी मरे हुए लोगों को अपने घर के अंदर आता देख डैन को इस बारे में बताने के लिए ही जाते, तो इसी ही दौरान इनको मेगन डैन के साथ जिंदा दिखाई देने को मिलती है। बट दूसरी ओर डैन के मेगन के इस रूप को देख इसके साथ फिर से प्यार करने से, एक्सेप्ट करने से बिल्कुल ही मना कर देता है, because she was not as same as we see in the first one. तो अब डैन की इस बात को सुनते ही मेगन ये बहुत ही ज्यादा इमोशनल होते हुए अपने आप से अपना कंट्रोल खो, अपनी चेस्ट को फाड़ कर अपने अंदर लगे मेगन के उस दिल को निकाल अपनी पूरी बॉडी को तोड़ मर जाती हैं। और अब इसी बीच हम सभी डॉक्टर ब्रेड के साथ साथ उन सभी मरे हुए लोगों को डैन और वेस्ट के घर के अंदर सीधा घुसता देख पाते हैं। और बस ये मूवी ठीक इधर ही एंड होकर इसके तेरह साल बाद इस क्रीपी सीरीज की लास्ट एंड फाइनल सन 2003 की बियॉन्ड द रीएनिमेटर से शुरू हो जाएगी, जो कि अपने फर्स्ट टू पार्ट से यानी कि इसके फर्स्ट सेकेंड पार्ट से डार्क डीप, बहुत ही ज्यादा डिस्टर्बिंग, क्रीपी एंड वियर्डनेस से भरी हुई है। और अगर आप इस सीरीज को आगे भी कंटिन्यू करवाना चाहते हैं तो कमेंट्स करके जरूर बताइएगा, क्योंकि मैं सीरियसली बता रहा हूँ आप इसके लास्ट पार्ट को बिल्कुल भी मिस करना नहीं चाहोगे। अब रही बात इस मूवी की स्टोरी की, तो इसको तो मैंने बहुत ही सिंपलेस्ट वे में आप सभी को समझा ही दी है। बाकी आपके अभी भी इस मूवी को लेकर कुछ भी सिंगल डाउट्स हैं जो कि क्लियर नहीं हुए हैं, then let me come with the third one, क्योंकि अभी मेरे लिए कुछ भी कहना बहुत ही बड़ी जल्दबाजी होगी। तो वेल दोस्तों, यही थी re-animator 2 की स्टोरी एंड आई होप आप सभी को ये वीडियो अच्छी लगी होगी। और अगर आपको ये वीडियो किसी भी सिंगल पर्टिकुलर पॉइंट पर अच्छी लगती है तो चैनल को सब्सक्राइब किए बिना और वीडियो को लाइक किए बिना बिल्कुल भी मत जाइएगा, क्योंकि मैं अपने आने वाले वीडियो में ऐसे ही और मूवीज की एक्सप्लेनेशन लेकर आता रहूंगा। तो तब तक के लिए peace out and take care.